राच्री से जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकेन पे क्लिक कीजिए अपर्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्ण झाल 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 जिन्दगी गुजर्गी शीदले टाक्ते टाक्ते झाल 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 करता यह मेरे दोस्त तुम कमाल के यार तुम काल क्या करते हो मैं बस फटे पुराने कपड़ों में रफू किया करता हूं धागे से लपेटता हूं और कपड़ों को सिया करता हूं कि बहुत चबहेगी तो जाहर है तो जितनी भी आइंदार से बख्वास किया करूं जो भी आइंड पाइंशन पगा करूं जो भी बात किया करूं तुम इसका रफू कर देना मगर यह खुदकुशी कैंसर अरे मुभारक खो जलो उठो मिया दोस्त यह मेरा घर है आज से तुम मेरे साथ इसी घर में रहोगे बड़ा शानदार खरे ऐसा घर हमने अपने बच्पने में बाइसकोप में देखा था अब दो कि या कि अब अपने उव्यादा नहीं है ये तो छोंना नहीं है तो भूग अलडरी के वज़े से ऐसी हालत हो गई है किर आख ऐसी है मैं दोस्ता है इनकी खातिर करो खाना तयार है अगदूर थे मेरे दोस्तों ना कुड़ों में वहां से आता हूँ ना पपी ने मा आता हो यहां पिने इतनी पपी मेरी माने भी निया पी तरosa ya chicken यह लो मेरे ग्रीप तोस्तों यह लो एक बार रस मिलाई घाए हुआ है तोड़ इसे मेरे हाँ ज़यません जाल भी मोरक्त हॉँका छाल, शाल नांगाए, जाल मिछेती मचेती और राद भाद ही गोगी नांगाए, जाल मुटो नांगाए, जाल पी तो यह जाल क्योज जाल, जाल पी यह जाल वारी में आपके हैं। अभी एग मुनेड़ एग मुनेड़ चिकन लूँ एग मुने या यह का आई दिले? एटे उपल बाराज बोलतेस्टो चिकन खाँ? नूडल्स यह घास? घास दी यह ओ नूडल्स है मेरे गईब दोस्तु नूडल्स है खराब है खराब है थेज़ देवलाप करो तेज़ देवलाप करो रोटी ये इस तो उठाए खाए खाए ऐसा उठाए उठाए खाए बर्दाद के केच्वे लग रही है क्ये लगाँ ये खाना आया मोने लिए खेला मैं थोड़ा और देना खाने कि यो मस्ट टेक टिस वो मूँ पोचने के लिए हाथ दोने के लिए था क्या करता है कुछ होएगा तो नहीं कुछ नहीं होगा सिर्फ पेडशाब हो जागा सब्सक्राइब सब्सक्राइब मेरे गरेब दोस्त इजे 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 कितने दुर्वाट खा रहा हूँ अष्या ना इंह अष्या अब नहीं है इमार को फुर्गा इस ना इस बाल्या मैं अब कि च्श्याग का मेरे हाथ मेरे थर्ट लाए अप्से के अदों कर आदेने रहा है हुआ ए आप आपने आये हमारी यह जान बचाई है ऐसे सोरिश पर देंगे हम यहां सोएंगे यहां कहा मेरे दोस मैं तुम्हें इससे भी उच्छी जगा पर सुलाओं कि छोट लग जाएगे यह जगाची हो यही सो जाते हैं यह सो जाते हैं आपकड़े उतारो इंडंसरव और यह जाते हैं दों के कपड़े पहने रखोएंगे छिपर आपने कपड़े में आई रहता क्या हम अपनी चूबोड कर मद दोस्टी और ओट नहाय थी खुद्दार, नमक खलाल, और लावारी स्टाइब के आद्म मेरे दोस्त चलो सोजाँ मिस्टर नाटुवरलाल, जब सावेरे उठोगे, तो मुगदर के सिकनर वन के उठना, बूर नाइट, शब वाखेर आप आप कहा सोने हैं, तेरे कदमो मेरे यार, तो चब बखेर, के पी की जान बचाई है, कोई, चलो सोजाँ अरे बाप अरे, इतना सरदर्द क्यों हो रहा है, अवायर में नीचे किसे हो गया यह बद्भू क्यों आरे बिस्तर में से, आरे किसने पापुलाल आया साथ, शेतिया, आया साथ, कोई रहा है यह बिकारीटाए बाद मे, यह सर आपके दोस्त है, आप ही रात को लाए थे, अब आरे दोस्तों और यह सर, निखलो उसको बादन निखलो, अरे क्या बात करें साथ, आपको जब नैशे पे चाड रहे थे, अभी औ वार्ष में अपक्वास करें हो चाड रहे थे अरे मैं आपकी जान भजाएए लिए रहे क्या तमीज है जिवल आदमी शिराफथ का नाजात फाइदा उठा लेता है जो निकालो कर दो जादमी जाला है हर्ट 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 मेरे यार मेरे गरीब दोस्त कहा हो यार चलो मेरे साथ तुमारे बगार मेरी जिंदीगी मुँआ अधूरी है क्यों कि लाप पिला के लाप मारने को दूसरा नहीं मिला किया कैसी बात करने हो मुझ जैसे दोस्त बात मार सकते हैं मगर कभी लाद नहीं मार सकते हो मेरे साथ नहीं मुझ पहुचाना भई चलो मेरे मेरे तुम्हे मेरे साथ चलो मेरे तुम्हे मेरे साथ चलो मेरे मुझ पहुचाना यार नहीं यह क्या है यह यह पेरी तक्दीर है यह यह हटी हुची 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 प्रवाना मेरे घरिपे दोस्त मेखारा कहाँ एक टोईजजजजजज़ इसीसे पर भंपनलेगी के तुम् ॉम्ट परोगे अभर भंपनल हम इस ध्याँ भाई परदी मेरे गरीब दोस मेरे भाई अरे साब जी वो मेरी वो अमा गठ्री को छोड़ो वो क्या कहते है कि तेरी गठ्री पर लागा फुट्टा मुसाफिर जाक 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 अरे यह क्या करें आप याए सर्व है क्या सुच रहे हो मेरे गरीब दोस मैं सोच रहां के बीकितने प्यार से पेश आ रहे आप अस्वाम पुझे नफरल दिल्द मार निकाल देंगे तो मैं घलत है मेरे घ्राइब अब सिर्फ अपने दुश्मनों को लाध मारता हूं दोस्तों को नहीं यह मैं नीपिटुट भूआ कोई रोग नादा जिंदगी के वास्थे सिर्फ सहर्द के सहारे जिंदगी कटी नहीं चलना तू मुझे दोस्ती का वास्ता देकर मैं जानता हूं तू सुभा मुझे लात मारकर निकालेगा वाँ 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 तो नहाय थी आजाद बैराक किसम के कोईनूर लगते हो यार पुर्ण घटोले में लेज जाओ भूपी सुभा उठना तो राम और शाम बनके उठना लेजाओ मेरे आप कहां सुएंगे आपके कादमू में मेरे घरीब दोस्त आपके पैरों के नीचे आपके चपल के पास करो लो हुआ है। क्र टुए कि पाइर्गिंट कि ब्ड़र्फन कोर ड्वाओन जिख जाए कोई मुझे जंग लिख गे अच्छाहे कोई मुझे जंग लीख उपर नहीं रिंख है मुझे जंगली कहने दो जी कहता रहे कि अध्याज, दोविन, खुलामसुन भाइश, संतुष, पर्वीन, हमीद, दिलियो, तो पकलो, तरक को उठने से पहले, यह सब गटर में जाके भेग दो, एक वाठली कहाँ में जाएँ, जब एक अधली एक जली जली, चलो, अहाँ, चाहाँ, कोई मुझे जंग लिखा है कर दो जी किरिख एप है इपनी जिए पहचान नहीं पारहे है इने पहचान ये यह है आपकी मेरी अँटी अरे क्या मेरी आंटी क्या पुराना घिसेला रिकॉर्ड के माफिब खानन खानन करता है क्या करेगा केपी साथ बहुत इलाज किया पैसे भी खलास हुआ पर यह बीमारी खलास होने का नामच ने लेता मैं इसको डालो डॉक्टर के मुव में और तुम्हारे मुव में वो डालो जो यह डॉक्टर बोलता हुआ थोड़ा बेरांडी उसमें अंडा एक चम जाने का जगा होना मंग था है काय को डेलाने के लिए एक फजर में डारेक्ट टेक्ना हिड्म है खलास कौन खलास बीमारी बीमार नहीं मास्टर दोज दे डालो थेंक्यू यह डॉक्टर ब्रेंडी इतना सुबह उठने से पहले और इतना रात को सोने के बाद खलास तुबह उठने से पहले और रात को सोने के बाद लेगेन आजमी नसीफ से बड़ा बनता है जिनकी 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 जिने के लिए कोई खुबसूरत मकसद ना हो ऐसी तो कोई बात नहीं है आप सिग्रेट पीते हैं जी नहीं चलो वेरी गुट आपने कभी किसी से महबत की हैं जी नहीं सर मैंने शादी किये याने के बागी सब लपड़े पैदा होने का कुई स्थवाल ही नहीं उठता है वेरी गूट वाह क्या साथवीक चाहरा है भई तुम्हारा मास्टर जी मिस्टर दीपक आज से के पी गूप अफ इंडस्ट्री के नए चार्टर अगाउंटंटर ने उसके तो मिस्टर लाली है लाली को बहुत लाली चड़गी है उसको थोड़ी सी गाली पढ़नी है तो यह बाहर जा सकते हैं मगर मास्टर जी हम कहा जा रहा है हमारी चान में तब्दिली कैसे हो गई भाई साहब ऐसी जजवाद में बैगे लाग रुपया नहीं पचीत सार रुपया और फिर वह आपकी काबिलेत देकर लाग रुपया हो जाएगा थांकियो सार चलिए थ कि महबब को समझना है अगर तो दरिया में खूजा कर क्योंकि किनारे पर उखडू बैठने से अंदाज तुफा नहीं होता करना चाहिए था देख नहीं रहें कि हम जरूरी मीटिंग में थे अम्हामा दो दोस्तों से क्या पड़दा मैंने ऐसी कहीं सुन्दरिया सेकड़ोवार आपकी गोद में देखी है मैं आपका केरेक्टर जानता हूं आप मेरा केरेक्टर जानते हैं केपी साब कह रहे थे कि पगार एक लाग तक हो सकती है क्या मेरी पगार लाख रुपया अरे सुन्दरी और करीब आओ अरे लाली साब अरे के लिए सुन्दरी को मैनेजर की पोस के लिए दिपक बजाच को पगार उस की एक लाग हो सकती है आपकी नहीं है यह है लाप रुपया पगार उसकी सारी जिंदगी चमचा गरी की मैने अगर उसकी इमान दारे की कीमत लाफर हो सकती है तो मेरी बैं माने की कीमत क्या होगी यह वो सोच भी नहीं सकता रामा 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 है वह हाल हुआ यूँ कि कि सिम्ला में मैं अपने चंद दोस्तों के साथ एक बर्फिले टीले पर खड़ा कुछ फेक रहा था और सर्थी अजब की पूर रही थी याने कि इतनी कि मेरे मूँस से बात निकली कि और हवा में जम गई कि अब बाई केपी साहब हम आपकी सराप में इसका मसलब यह तो नहीं हुआ आप पर की ठूकते रहें तो हम सुनते रहें ऐसी आप लोग समझते के मिंः हिए अड्क्स के असलियत क्या आप सुना होगा के सर्दियों में मुझसे भाप निकलती है तो इनके मुझसे भी भाप निकली भाप के साथ बात निकली तो भाप जमी तो तो बाप के सब्सक्राइब तो खुछ भी नहीं है अब मैं आपको भूपाल के जंगलों का किस्ता सुनाता हूं क्या वाँ भी बात जंगल बात क्यों जमेग भई वापर में शिकार करने क्या था तो जंगल में ऐसा कुछ हुआ के मैं और मेरे चैन साथी थे और हम लोग शिगार कर रहे थे और आदम खोर शेर लेटा हुआ था अब मेरी नदर शेर पे पड़ी मैंने उठाई अपनी बंटु और दाग दी गोली शेर पे अब शेर भी स्थलास्तमार था शेर भाग रहा है मेरी गोली भी पिछे भाग रही है प्षेर आगे आगे गोली पिछे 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 ने मुड़ के देखा और सोचा कि मैं दाय मुड़ जाओ ओ दाय मुड़ गया है अब गोली भी मेरी थी गोली भी दाय मुड़ गई हाँ अब शेर भाग रहा ह गोली भी भाग गड़ी, शेर बाय बोड़ गया, तो गोली भी बाय बोड़ गया, तो शेर टेंशन में आ गया, अब शेर छलाग मारके पेड़ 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 चड़ गया, गोली भी छलाग मारके पेड़ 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 चड़ गया, अब शेर एक डाल से दूसरी डाल कि अब अब खुतर्गेंने हैं मस्टर्टर ची से पहते हैं ये ट्राव से टूसरी डा़ा doosa지를rit गोली प्रेस डाऊ शेयर गुकला फ्रीपाथ पात अब शेयर इस ड्राव से उस आल में? Austral ΧिOTHER है और गोली भी खुद्रीस है मेरी गोली थी फूजरी थी वो अपना अब शेर ओपट की तरह टेंशन में आके बैड़िया कि ये गोली का चक्कर क्या है आखिर किस्ने हमारी कि अब गोली सामने खड़ी है कि मैं तर लगूगी तर अनको सोचा और देखा कि सामने खड़ा है तो खड़े में खूद गया गोली खटे में खूद गयी और तब जाके गोली लगी और शेर इमारा एगा आप लोग समझ रहा है फिर से फेक रहा हूं पेक रहा है आप मास्टर जी मेरा बाप नहीं सी सकता उसको यह अपने बस की बात नहीं हुआ आपने तो सरया बेदेटी करा दी मेरी बायो माफ करना आज थोड़ा जादा हो यह मैं चलता हूं आप लोग ने जिस्क वसला आजाई से मुझे जहला है कौन किरा मैं किरा तो मैं समझा मैं किरा नहीं नहीं आपको इसे किर सकते हैं आपने शराब तोड़ी पी ती आपने तो सिर्फ ग्लास थामा था मंगा पी तो हम रहे थे मत पिया करो मास्टर हां हम मत पिया करो मास्टर आंज हम लोग मोटर का चाहिए तो क्या हो अरे कल किसी का जोपड़ा पसंद आ जाएगा तो आप करेंगे मेरा बंगलर रख ले अपना जोपड़ा मुझे दे जहां रहेगा अपनी रोश्णी लुटाएगा किसी चराग का मास्टर अपना मकान नहीं होगा आप अपना याद रख के तु सिर्फ एक रात का शंशा है कल सुब जब उत्रेगी ना तो काड़ी लाकि साप की घर पर छोड़ देना और अपनी फट अडिया आके ले जाना अगर बची तो आश्टर व्यार अलवेडी लेग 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 लाना अब यह ने तो वैसी इसका नंबर खराब है और अंबर डर लग रहा है सुनाए फट पड़ी पेशने बाटने वाला पहले मर जाता है सही सुनाए अब बताएए आपको यह मदा मिलता मैं इससे ज्यादा मजा तो साइकल पे मिल जाता है मिया इंशालला अगली बार साइकल पर चले है सामने देखिये दो फटपड़ी आ रही है क्या कर रहे हैं आप आपको चड़ गई है वो दो फटपड़ी नहीं बलके एक टेम्पो है अरे मिया हमने भी बच्पने में अंधिरे में बहुत गोड़ा गाड़ियां चलाई है लानत से आपके बच्पने पर मियां क्यों लानत से मियां आपके बच्पने पर मियां मैदान हाजिरे गंदा कीजिए गंदा अभी आए भी ओ बहुत जोर सारी तो लोट आईएगा एक मिनट भाई आते बहुत जोर से उफ अरे निकलना जाए पुट रहा था बिल्कुल लाहो बलाखुवत अरे भी अरे भी अरे भी आएए भी आपके पने की यूँ पैसे है या दूँ अरे है ना बहुत ने है ताइकिल की सवारी का शौक था ना भी आजाईएगा अभी हम आपके साथ चलेंगे अब आप हमारे साथ उटने बैटने के काबिल नहीं रहे मास्टर क्यों अचानक हमारी काबिलियत में क्या फरका गया वही छोड़ा बात्रूम जो है वो कमीज के नहीं पतलून के बट सथी काम जोड़ा वार ग्र ना जोड़े शाराप पर उर शाराप बीने वाले पर इंसान को अपने बटन का अपर और स्याद नहीं रहता हूआ अब आश्टर जी हमारी वाली दोगा दे गई यार नहीं हमारी वाली नहीं इनकी वाली आओ बटू नाइस्वर मां टैक्सी से चल जाओंगा गाड़ी बिखड़ गई बैठो बैठो अरे हमारा बच चले तो अपने हर वर्कर को एक गाड़ी दे दे यार फिलाल लिप्ट दे दीजिए गाड़ी बाद में देजिए बैट जोने अगर तकलीफ नहीं हो तो अंदर चल कर एक प्याला चाय हो जाए चाय मिया इस वक्त चाय अब यह तो श्याम की तोहीन के बराबर है यह प्लीज सर मास्टर जी समझाइए इसको छोड़ा ना अपना आदमी इसकी बात को क्या रफू करना मिया आपकी चाय उधार रहे हैं पर पिर कभी लेकिन अगली बार इंकार नहीं करेंगे थैंकिसर अब कट नाइट नाइट अरों के लिए गुना सही बहुत अच्छे हम पिए तो सवाब बनती है अरे सौगमों को निचोड़ने के बाद एक पत्रा शराब बनती है अरे स्वाब बनती है चंदा सितारे पिंदिया तुम्हारी पूनम की तुम्रात हो सुल्फे तुम्हारी काली घटा तुम्हारी काली घटा तुम्हारी की परसाथ हो आखों में कलिया कलियों में खुशबू की तुम्हारी की तुम्हारी साथ हो जिन्दगे पर तुम्हारी की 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 तु जिन्दगी भर तुम मेरे साथ हो हसनी हसनी वादिया खेहर सरा जूनू मेरे लबों से तेरे लबों को मैं चूनू सुभा शाम रात दिन मांगती हूँ ये दुआ नहीं किसी मूड पे कभी आउना हम जुदा कैसी हो या बत हो मैं तुम्हारे साथ हो जिन्दगी भर तुम मेरे साथ हो मैं तुम्हारे साथ हो जिन्दगी भर तुम मेरे साथ हो खिली खिली धोप हो जावा जावा शाम हो मेरे लबों पे सदम सिर्फ तेरा दाम हो तेरा ही हयाल हो तेरा ही सुरूर हो सजन तेरे प्यार का मांग में सिंदूर हो हाथों में ये हाथ हो मैं तुम्हारे साथ हूँ जंदा सितारे बिन्दया तुम्हारी फूनम की तुम्राद हो सुर्फे तुम्हारी काली घटा तुम सावन की बरसाथ हो बागों में कलिया कलियों में खुशबू खुशबू की तुम बाद हो मैं तुम्हारे साथ हूँ जिन्दगी बर तुम मिले साथ हूँ आखे मेरे बस देखे तुम ही तुम खाहो की बारत हूँ खोट vivin हमें उनमें दुआये तुम की साथ हूँ सीने में छोटा साई की दिल है तुम उसकी जज़्वात हूँ मैं तुम्हारे साथ हूँ जिन्दगी भर तुम मिरे साथ हूँ तुम्हारे साथ हूँ जिन्दगी बर तुम मेरे साथ हो केपी जो तुम्हे भूल गया है उसे याद करके रोना अच्छा नहीं है वो मुझे याद नहीं आई मास्टर नजर आ गई उसके आज के दिदार ने मेरे कल के जख्मों को हरा कर दिया मैं दर्द से तड़ा पुठा हूं मास्टर तूटकर प्यार किया था मैंने उससे नहीं केपी लेकिन अब वो किसी और की हो चुकी है वो किसी और की हो सकती है लेकिन मैंने तो किसी और को नहीं अपनाया उसने किसी और का हाथ थाम लिया लेकिन मैं तो आज भी उसकी तस्वीर की पूजा करता हूँ ये पूजा हुती ही इसी है कोई मूरत को पूछता है कोई सीरत को पूछता है कि पी मैंने आज तो तुझ से कुछ नहीं पूछा लेकिन आज पूछता हूं क्या हुआ क्या हुआ क्या था सक्तियों की ज्येलने को चाहिए पथर का दिल हाथ भर कहो कलेजा दिल लगाने के लिए मैं एक मेकनिक था मास्टर हूँ ओशित अरे यह हिरो अरे यह साला सच मुझका हिरो लगता है सुनिये जर प्लीज मैं गारी को देखिए स्टार्ट नी हो रही है किसकी नदर लग गई इसे देखने में तो कबाल है मैं तो इसे हमेशा आते जाते देखता हूँ यह तो आते जाते लड़कियों को देखता भी है मैं सुनता भी हूँ हाँ यह तो सुनता भी है लगता है आज की पाड़ी दो गई ओ नो जरा स्टार्ट करके देखिए कि कितने पैसे हुए मैं आपका पडोसी हूँ कोई बेगाना नहीं और अपने पडोसियों से भला कोई पैसे लेता है पूजा इसके पैसे दे दे वरना यह ऐसी वसूली करेगा कि तू जिन्दीगी परियाब करेगी अरे चल हट आप लोग ने कुछ फरमाया नहीं इस शहर का क्या होगा यार कि अब कि आपकी गाड़ी फिरचे बिगड़ गई क्या नहीं मैं घज आ रही थी मगर आप अभी तथा काम कर रहे हैं क्या करें हम गरीबों के जिन्दकी खतम हो जाती है मगर हमारे काम खतम नहीं होते मतलब आप पूरी राच सोएंगे नहीं जी नहीं मेरी नीन तो वो ले गया जिसकी यह बिगड़ी वी कार है अजीब सी बात है जिसकी बिगड़ी है वो सोया है और बनाने वाला अपनी नीन गाउप बैठा है नसीब की बात है गुड़ नाइट वेरी गुड़ नाइट थैंक यू आईये मैं आपको घर छोड़ दू जीरे शुक्रिया बस आईगे ने बस से चला जाओँ हम आपके पडोसी है कोई बेगान है नहीं हम आप कीजी हुजूर हम भी पडोसी उन से पैसे नहीं लिते पैचे रही स्वीट अपी थैंक यू है मिस्टर जब ड्रावर गाड़ी चलाता है तो बीछे बैठते हैं लेकिन जब कोई अपना चलाता है तो साथ में बैठते हैं आजा प्लीज कि यह है कि यह रो शीडी के बजा रहे हूं रुप जाओ नियारी हूं कि यह क्या ममालियूं की तरह सीटी बजाते हूं और क्या गरता अगर तुम्हारा नाम लेकर पुकारता तो तुमसे पहले बाप निचे उतर आता को दूसरा तरीका नहीं मुझे बुलाने का है न मेरे दोस्त लोग बुलाते हैं वैसे बुलाओ कैसे तुम कोई अच्छा म्यूजिकल इंस्टूमेंट ने बचा सकते हैं? यू मीन बचा? पेश्रम कही को? बोला था म्यूजिंकल इंस्ट्रूमेंट बजाने को फूंगी? सारी रात पूंगी बजाते रहो, वगिन मैं तेरे पास नहीं आने हो ली पूंगी? कर दो कर दो कर दो रह Schweiz कर दो कर दो बेगोना, बेगो! बेगोना, बेगो! बेगोना, बेटो के यह दिए, गर्टो के यह दिए को क्रिश्णा तुम ने पूंगी के बारे में सोचा कैसे अइसा नहीं हो सकता कि हम लोग बगएर कुछ बजाया बजाया मिल लिया करें यह लोग आज के बाद तुम्हें मौध और बजाया करना हाँ मालू मैं बड़े आदमी का घर कैसे पैचना चाहता है जब उसके घर में पाटी हो और गाड़ियों की लंबी लाइन लगी हो और हाँ अपने बंगले का गेट जाली वाला होना चाहिए अरे जो अंदर नहीं आ सकता वो कम से कम बंगले को भार से देखका खुश हो जाए हाँ हम जैसे लोग तो बंगले को जाली में से देखकर ही खुश हो जाते हैं लेकिन लॉन अपना छोटा नहीं या बढ़ाना चाहिए पॉश में गाड़ी रुखने के बाद जब शौफर दर्वाजा खोले तो लगना चाहिए कि पार्टी सॉलिड है हाँ और जब हॉल में एंटर करें तो राज कपुर की फिल्मी सेट की तरह सीरी जानी चाहिए ये उपर माता हां लेकिन उपर अपना बेट रूम हां और हुजूर जब दर्वाजा खोला तो जन्नत हाँ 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 मुश्किल है मगर ना मुम्किन नहीं क्रिश्णा अब हमें शादी कर देनी चाहिए देखो फुजा मैं गरीव आदमी हूँ और मेरे माबाब भी नहीं तो क्या हुआ है ना मेरा कोई सखी कारोबार है और ना ही कोई पक्की नौकरी तो क्या हुआ है ना मैं तुम्हें होटलों में लेया सकता हूँ और ना ही अच्छा खाना खिला सकता हूँ तो क्या हुआ और ना ही और ना घूमने के लिए गारी तो क्या हुआ अच्छा तो क्या हुआ तुम्हारे बापा ने अगर इंकार कर दिया तो तो क्या हुआ अरे बुद्धु शादी मुझे करनी है या मेरे पापा को ह् हुआ पाफाण सुप्छाแล वगर वोगरे रिपकर दो कि जाओ इंकार वार कमे या कि बिए आदी तो तुज परके सरकों गें खो गेंते अम्मू फिर इतनी हरी रखेक हो गए थे हम मुद्धत की प्यास थी तेरे होटों का रस्पिया तेरे हसीन जिस्म को नजरों से छुलिया जादू बिखेर दे थी समंदर की तरहवा सिंदूर बन गया था हरिक जव्वारित का आंके खुली खुली थी मगर सुगए थे हम थे इतने करीब के एक हो गए थे हम सिंदूर बन गया थे हम थे इतने करीब के हो गए थे हम लाद। करीब करीब का सांसों की दर्मिया हर बात हो रही थी हामोश थी जुवाँ हर मां से मत रही थी बहारों की सीज़ पर एह सांस की गर्मी थी दोनों की बेखबर दोनों जहां को परवे बुला तो गई थी हम फिर कितनी हरीब की खो गई थी हम से में परके सरकों के खो गई थे हम थे इतने खरीब के हो गई थे हम खो गई थे हम सो गई थे हम आओ ना यह रहा हमारा खरीब खाना यह गरीब खाना है खरीब का है तुम्हार डड़ी बदमाश देखो तुम्हें शरीफ बनकर बैटना है जी यह यह आफ तु इंप्रस्ट माइफ पादर ठीक्या ओके यह पुजा बापु गड़क तो लिए ला रामदीन नमस्ते पापा यह कृष्णा है आओ कृष्णा आओ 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 वेल्कम कृष्णा वेल्कम टू मैं हाउस वाह पुजा मेरे इकलोती बेटी और उसकी पसंद पर मुझे पूरा भरोसा है अरे पूजा कृष्णा का मुव मिठा नहीं कराओगी मैं अब भी आई पापा आप चाय पिएंगे जरूर कृष्णा को हमारे बागान की चाय पिलाओ अधिया आओ बेठो काहा रहती हो बेटा फिलहाल अपने दोस्त के साथ लवली गेस्ट हाउस बर रहता हूं अगर बहुत जल्द कुछ कर लूंगा मैं अपना कॉंसी कॉलेज में पड़ेओ कॉलेज नहीं मैंने भारत टेक्निकल इस्ट्शूट में मेकनिकल राफ्मेन का टिप्लोमा किया है तुमारी फेक्ट्री का है है जी मैं मिल्लर ओटर कंपनी में स्टॉक कीपर का काम करता हूं मगर मेरे काम से बहुत खूश है वो बहुत जल्दी प्रमानेंट कर देंगे औ और तुम्हारे माबाप जी मैं अनाद हूं लेकिन पुजा अभी नादान है मगर तुम्हें एक बड़े आत्मी बनने के सारी गुण मौझूद है तुम्हारी नजर की दाद देनी पड़ेगी यह लीजे यह पुजा की मा है मेरे घर की लक्षमी यह पांच लाख रुपए हैं मेरे खाल से इतने पैसे काफी हैं अपनी फैक्टरी खोलने के लिए क्योंकि मैं नहीं चाहता कि जो मेरी बेटी से शादी करे लोग उसे गरिब गए पुजा बेटी मुझे तुमारी पसंद है अभी मैं इस लाइक नहीं हुआ कि पुजा की शादी मुझसे हो सके मगर मैं आपका बहुत शुकर गुजार हूं जो आपने मुझे दुनियादारी की आखे दी आज पहली बार मुझे अपने बाप की कमी महसूस हो रही है अच्छा पुजा में चलता हूं और उसक्त लोट कराऊंगा जब तुम्हारे पापा को मुझे अपना दामात कहने में फक्र महसूस होगा बिड़ा लेकिन तुमने कुछ लिया नहीं कुट्य को घी हजब नहीं ह कर सकता हूं किष्णा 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 सर मैं कृष्णा बोल रहा हूं कृष्णा ओ क्रिष्णा कैसे हो चीख हो सर पुजा से बात कर सकता हूं अरे बड़े आदमी बन गए कि अभी तक वही कुत्ते हो जिसे घी हजब नहीं होता किष्णा दर्शन और तिलक के लिए आप टाइम निकालें डिए दर्शन और तिलक के लिए आप टाइम निकालें तेलक लगाने से मेरा शांत मन को बड़ी शांती मिलती है पंडी जी माप जो कुछ भी करते है औलाद की खुशी के लिए करते है इंसान जो कुछ भी चाहता है वो उसे मिल जाए ज़रूरी नहीं है बेटे मेरे पास तुम्हें देने के लिए नसीहते और दुआओं के अलावा और कुछ नहीं है इन्हें अपने आचल में बांद लेना अब तुम्हारे संस्कार ही मैस्री की पगड़ी है अगर तुम्हें अपनी खोईवी चीज अब नजर भी आए तो चेहरे से गुंगट उठाकर भी मत देखना है बस यही कहानी है मेरी इस दुनिया में तौलत पैदा करना बड़ा असान है मगर किसी के दिल में घर बनाना बड़ा कठिन है भरे सावन में रिगस्तान लगता है यह घर मेरा खाली मकान लगता है मास्टर हम तो गए मास्टर हम तो गए मास्टर कभी जो भूलना क्या हो न जाने क्यों मेरे दिल बर मुझे तुम यादा आते हो तो मुझे तुम यादा आते हो मुझे तुम यादा आते हो कभी जो भूलना क्या हो न जाने क्यों मेरे दिल बर मुझे तुम यादा आते हो मुझे तुम यादा आते हो मुझे तुम यादा आते हो कभी सावन के मौसम में अगर गाए कहीं को याद कभी सावन के मौसम में अगर गाए कहीं को याद किसी मेहंदी की तहनी पर न जाने क्यों मेरे दिल बर मुझे तुम यादा आते हो मुझे तुम यादा आते हो मुझे तुम यादा आते हो किसी के हाथ से किसी के हाथ से छूटे है अगर शीशे का पैमाना किसी के हाथ से छूटे है अगर शीशे का पैमाना छलक चाए अगर सागर न चाने क्यों मेरे दिल बर मुझे तुम यादा आते हो कभी जो भूल ना चाहूं न चाने क्यों मेरे दिल बर मुझे तुम यादा आते हो मुझे तुम यादा आते हो मुझे क्यों यादा आते हो मुझे क्यों यादा आते हो पुजा क्या तुम जानती हो केपी साब अपना बद्दे नहीं मनाना चाहते थे लेकिन विचारे करते भी क्या काट जो पहले बढ़ चुके थे हाँ पहले मैं भी नहीं जानता था कि केपी साब ऐसे क्यों है मगर बाद में पता चला कि वो तो एक मामूली मेकैनिक थे एक अमीर बाप की खुबसूरत बेटी जिसके लिए वो करोड़ पती बने अरे एक बाद तो तुम्हें बताना भूली गया जानती हो उनके घर का नाम क्या है क्या पूजा हॉस 20 करोड़ हवेली की दाम उन्होंने 21 करोड़ दिये सिर्फ इसलिए कैसा घर चाहिए था तुरे शेहर में ऐसी हवेली नहीं है और इसलिए उन्हेंने राजा साब की हवेली खारिब ली मालूमें बड़े आदमी का घर कैचेप पैचाना चाता है जब उसके घर में पाटी हो अब गाडियों के लंडी लाइन लगी हो अपने बंगले का गेट जली वालोना चीए अरे जो अंदर नहीं आ सकता वो कम से कम बंगले को भाज देखका खुश हो जाए पॉच में गारी रुखने के बाद जब शौफर दर्वाजा खुले तो लगना चाहिए कि पाजी स्टॉलर है आओ पूजा चले हाँ अपको पैले से अपको पैले से अपको पैले से श्क्राइब प्रण जान इसक्यूस मीं दीपक जी में इंको पैले सब्सक्राइब आए भाबी जी आए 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 सुना है केपी साब ने महल अपनी महभूबा की पसंद से बनवाया था लेकिन किसमत का खेल देखिए भाबी जी उस बेचारी की शादी कई और हो गई रामा रामा जब हॉल में एंटर करें तो राज कपुल की फिल्मी जानी चाहिए उपर अरे यह तो कुछ भी नहीं है भाबी जी उपर जाके देखिए बहुत सी कमाल की चीज़ें देखने लाइक रामा रामा कर दो झाल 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 रामा रामा ताज के निचे तो सिर्फ मुम्ताज है लेकिन इस शीष महल में कई राजदफन है पूजा जी गबराये नहीं भावेजी बिलकुल नहीं गबरायेगा मैंने कुछ नहीं देखा रामा रामा तीपत बाबू भार आपको धून रहे हैं रामा रामा अब मैंने कुछ नहीं देखा भावी जी रामा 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 पूजा अरे तुम उपर थी मैं तुम्हें नीचे ढून रहा था तेख लिया महल क्या हुआ पूजा तुम कुछ परेशान से लग रही हो नहीं दो यह परेशान नहीं है महल को देखे थोड़ी हारान है रामा रामा आओ चलो बाहर चलते हैं मैं तुम्हें केपी साब से मिलाता हूँ रामा रामा सर आप जियो हजारों साल हर साल के दिन हो पचास हजार मुझको लंबी उम्र की दुआ न दो जितनी गुजरी ना गवार गुजरी है मुझे इस बात की खुशी नहीं है कि आज मेरा जनन दिन है बलके इस बात की खुशी है कि मेरे घम भरी जिन्दगी का चलो एक और साल कम तो हुआ जन्दगी की उमर इनके दुश्मनों की काम हो नहीं तो कहतों भाईयो इस मेफिल की उमर भी इनको लग जाए क्यों रामा रामा तुम ही ने मेरी जिन्दगी खराब की है तुम्हारे लिए ही मैंने शराब पी है तुम्हारे लिए ही मैंने शराब पी है तुम्हारे लिए ही मैंने शराब पी है मैंने तो तुम्हारे लिए ही मैंने तुम्हारे लिए ही मैंने शराब पी है आशिक बेचारा मुझे हस हस के तुमने मारा एए खाश बता पहले होता वो कर बरबाद न मैं रोता तुम्हारे लिए ही मैंने शराब पी है तुम्हारे लिए ही मैंने शराब पी है अब इन इन सब को रहे हैं यह वही मैंने शराब जिनकी साब के कमरे में सच्वीरे लगी वी हैं इनकी महरबानियों से साब का यह हाल है किसे क्या बोले क्यों जीता हूँ अपने जखमों को सीता हूँ बुल्या जले है सीने में आए नमजा अव जीने में इस चाहत काई ना मिला एक पल न कहीं आरा मिला तुम हीने मेरी जिन्दगी हराव की है तुम्हारे लिए ही मैंने शराव पी है तुम्हारे मेरी जिन्दगी हराव की है विए झाल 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 पुझा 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 अरे पगली इसमें तेरा क्या कुसूर था तू क्यों रो रही है मैं जानता हूं पुझा कि तुम मुझसे बहुत प्यार करती हो और मेरे सिवा कोई तुम्हारे ख्याल में भी नहीं आ सकता मैं तो सोच में नहीं सकता था कि जिस आत्मी को कल तक में एक देवता समझता था वो इतनी किरिवी हरकत कर सकता है मैं उसे कभी माफ नहीं करूँगा मैं आज ही उसके नौकरी छोड़ दूगा लोटा दूगा उसके देवी बंगले और गाड़ी की चाबियां किसी शैतान की देवी सौक हाथ से किसी इंसान की देवी खैरात ज्यादा अच्छी है कल रात को जो कुछ भी हुआ मास्टर मुझे इस बात का बहुत अफसूस समझ में नहीं आता मैं क्या करूँ एक काम करो तुम जाकर उससे माफी मागो माफी? अगर तुमने उससे माफी मागी तुसकी नजरों में तुम्हारा कद और उचावा जायागा लेकिन क्या वो मुझे माफ करेगी? क्यों नहीं करेगी? शुर्फ तुमने उससे प्यार नहीं किया था उसने भी कभी तुमसे प्यार किया था वो तुम्हारी भावनों को जरू समझेगी हुआ हुआ कल राज जो कुछ दिखुआ मैं उसके लिए बहुत शर्म हुआ दरसल कल मैं अपने अतीद के उस टूटेवे मंदिर में चला गया था जहां कभी में किसी पूजा की पूजा किया करता था तुम्हारा अतीद मेरा आज और मेरा मुस्तक्पिन दोनों विगाड़ती का तुम एक मेकानिक थे ना एक मेकानिक बिगड़ी हुई को बनाता है पनी को विगाड़ता नहीं प्लीज मेरे ख्रयाशी तबाह मत करना पूजा किस अतीद की बात कर रहे हो तुम मुझे देखकर तुम्हें तुम्हारा अतीद यादाया मेरी मांग का सिंदूर और गले का मंगल सूद्र यह क्यों नजर आया तुम्हें तुम्हें क्यों भूल गए कि अब मैं तुम्हारी पूजाने बल्कि किसी की पत्पी हूँ तुम्हारे अंदर आज भी मुझे पानी की हसरत जिंदा है तुम मेरे घर पर इसलिए महर्मानों ताकि उसकी आड में तुम मुझ तक पहुंच सको लेकिन आप मैं तुम्हारी पहुंच से बहुत दूर हो चुकी हूँ अब तुम्हें इंसान तो दूर देरता बंगे भी ह मैं अपनी कल की गलती के लिए पूजा से माफी मंगने आया था वाह माफी भी बहुत खुबसूरत बहाना है दूसरी मुलाकात का मैंने अपना इस्तीफा और तुम्हारे दिये वे बंगले और कार की चाबियां तुम्हारे दफतर में छोड़ दी हैं मुझे उमीद है कि आज के बाद तुम मेरी बीवी की तरफ नहीं देखोगे दीपक तुम मुझे गलत समझ रहे हो मैंने तुम्हें नौकरी तुम्हारी डिग्री देख कर दी थी तुम्हारी बीवी देख कर नहीं मिस्टर कृष्णप्रसाथ इस वक्त मेरे घर में मेरी बीवी के सिवा और कोई नहीं है जब तुम भीड में सब के सामने उसे किस कर सकते हो तो अकेले में भीपक तुमुझे अंकर रजमन्दों में समझ समझ जो नौकरी और प्रमोशन के लिए अपनी बीवी का गलत इसमा मेरे पति इस अन आज मुझे पानी के अच लिदा Бॉया सिनदा है आज मुझे पानी के हर्स्वेल झेंदा है आज मुझे पानी के काबे ली रहेगा थम्झेद मूद खाने काबे ली रहेगा सम्झेद अ कर दो कर दो कि अ कि कि की दिए तुमें दलिल करेगा इस पर साथ को दलिल करेगा हा पुजा कि वे ताव अ अबस बस बस याई है आए रामा रामा क्या बात है लाली यह सब क्या है मिस्टर दीपर आप पर चार्ज है आपने के पी ग्रूप इंडर्स्टिस का लाख रूपय का गवन किया हैं वाट अब वेस्टर दीपर को जेल विजवा दिया रामा रामा अब आप से एक बात कहना हो तो मैं भूल लेकिया वसंद पाटी वाले दिन दीपा की पत्नी मेल देखने आई थी आपके चैंबर में घुशकर अपनी तस्वीरे देख रही थी मैं चानक वहाँ पर पहुंच गया मुझे देखते ही उसके चेरे का रंग पदल गया मैं समझ गया कि आपने मेरी जगा दीपा को क्यों दी थी रामा रामा समझदार हो रामा रामा हजूर मैंने आपका नमक खाया है आपकी ये बात मैं भार जाके किसी से कहने वाला थोड़ा ही हूँ मैंने तो पूज़ाजी से भी कह दिया था कि डरो मत मैंने कुछ नहीं देखा रामा रामा लाली इस दुनिया में लोग महब्बत से सिर्फ महब्बत करते हैं मगर शायद मैं दुनिया का पहला शक्स हूँ जिसने अपनी पहली महब्बत से जंग का एलान कर दिया है मिस्टर बजाज मेरी समझ में यह नहीं आता कि आपको मैं कैसे समझाओं आपका केस बिलकुल एक तरफा है इसमें कोई गम नहीं है आपके बेटे को सजा से कोई बचा नहीं सकता पाबुजी पाबुजी रो मत मेरे बच्चों नसीब यब बिन मांगे कुछ देता है बिना पूछे छीन भी लेता है क्रिशन प्रसाद ने हमें जो कुछ दिया था वो ब्याज के साथ वुसूल कर लिया अब तुम ही बताओ कि जिस बच्चे ने चोरी से मां का दू तक नहीं पिया उस पर लाखों के फ्रॉट का इल्साम लगा दिया गया बाबुजी आपने कोर्ट में अपिल की कहा अपिल करूं बेटी मुझे तो ऐसा लग रहा है कि ये काहिदे कानून हम गरीबों को इनसाफ दिलाने के लिए नहीं वर्के अमीरों की सहूरियत के लिए हैं कोई वकीर मेरा केस लड़ने को तयार ही नहीं है अरे मैं तो ठक है कानून को दुहाई देते देते आज ही मैं उस टाइकून कृष्ण प्रसाथ से जाके पूछूँगा कि हमें जलीर करने के लिए तुम इतने मेरबान होगते हैं के पी साहब मैं आप से अपने बेटे की रहाई की भीक मांगने आया हूं कुछ एहसान तो प्रसाथ ने अपनी मर्वी से किये थे कुछ मैं आपसे मांगने आया हूं कृष्ण प्रसाथ मांगने वाले को सिर्फ भीक देता है मगर तुम उन भीकारियों में से हो जो सिर्फ दुदकार के काबिल हैं सचाएं क्या है हुदूर ये तो मैं नहीं जानता हूं कि जिसे में दलील किया मेरी कंपनी में लाखों रुपय का गबन किया कृष्ण प्रसाथ इजट और दॉलत दोनों को एक साथ गवा कर खुछ रहने वालों में स्था नहीं है रह्म कीजिए मुझे मैं बहुत ठक गया हूं मेरे बूढ़े कंदू पे एक बदनामी का बहुत बड़ा पूजा पड़ा है छोड़ दीजिए मेरे बेटे को ठीक है मैं तुम्हारे बेटे को छोड़ देता हूं तुम अपनी बहु को मेरे पास भीज़ दो कृष्ण प्रसाद करीज़े कि यह किसी गरीब की गर्दन नहीं है एक टाइकून का गिर्यपान है अब मुझे मेरी बहु मांगता है अब मैं तो तुझे देवता समझता था और तू निकला सिर्फ एक आदमी और वो भी एक नीज और गिरा हुआ आदमी मिट जाएगा तू बर्बाद हो जाएगा तू लोग ठूकेंगे तेरे इतिहास पर और लानत भेज़ेंगे तेरी हस पर यह नेरी बद्वाँ है तेरे लिए यह मेरा श्रॉब है तुझे क्रिशन परशाद आज मुझे पहली मर्दभ पता चला कि इतने बड़े में रहने वाला शक्स इतना छोटा भी हो सकता है एरे जिस महबत को तो अपनी महबत के बल से हासिल ना कर सका उस महबत को अपनी कायरता चलकपड से हासिल करना चाता है आज मुझे पता चला कि तेरे मासूम और भॉले चेरे के पीछे एक शैटान एक भेडिया रहता है मास्टर इल्लामक्स तु महबत में मिटा जरूर है मगर महबत के फलस्थे को नहीं समझा तू बहुत तूंचा फलस्था है और मैं यहां तेरी शरारतों को रफू करने आया था तेरी बत्तमीजों को रफू नहीं कर सकता मैं मजा रहा हूँ अरे जा मुझे किसी की जरूरत नहीं है अरे जब मैंने अपने दिल में रहने वालों के जाने का अफसोस नहीं किया तो घर से जाने वालों की परवा क्या करूँगा मास्टर तो सिर्फ बातों की चिंदिया रफू कर सकता है दिलों के चिथरों को नाय चल जा कोई जरूरत नहीं है मुझे किसी की बाबुजी क्या कहा कृष्ण प्रसाद ने अरे कहेगा क्या वो खुद दीपा को छुड़ाएगा आखिर वो भी तो किछी का बेटा है वो भी तो समझता होगा कि बेटे पे हुए अन्या है बाप को किस तरह रुलाते हैं उन्होंने कहा क्या बाबुजी कहा ना वो छुड़ादेगा अब बाबुजी कि मेरे चेरे पर घूंगट नहीं है कि मैं आपकी आखों में अपमान के आशू देख रही हूं कोई ऐसी कड़ी बात आप सुनकर आये हैं जिसे कहते हुए आपकी जबान आपका साथ नहीं देपा रही है मुझे बताए बाबुजी पत्ति के घम से ज्यादा घमगिन कोई बात नहीं हो सकती जिसे एक पत्ति मैं आपकी बात समझ रही हूं बाबुजी मगर यह नहीं समझ पाई कि क्रिष्ण प्रसाद में पती को छोड़ना नहीं चाहते हैं आप उसे छुड़ाना नहीं चाहता कोई बाप अपने बेटे की आसी रियाही नहीं चाहेगा जिसके लिए उसे अपनी बहु के सम्मान को पैटन पड़े हुआ है इसा बस बाबुजी तो मुझे कृष्ण प्रसाद का संदीशा मिल गया है क्रिष्ण प्रसाद ने आपके पेटे के रिहाई के लिए बाउट की समानत मांगी है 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 नहीं नहीं तुम जोखर के बाहर अदम नहीं रिखोगी मेरा पती जेल में है बाबुजी मैं मर्याता के तारे में खड़ी होकर अपनी पंदी पैसे अचाहूं जो ठेक नहीं सकती नहीं देख सकती मैं नहीं देख सकती मैं बहू बहू मैं आ गई हूँ केपी साब मगर यह मत सोचना कि मैं तुम्हारी मर्जी से आई हूँ मुझे यहां मेरी मजबूरी लई है पती पत्नी के लिए भगवान होता है और मैं अपने पत्नी के लिए कोई भी कुर्बानी देने के लिए तेयार हूँ बोलो उन्हें छोड़ने का क्या लोगे बोलो जवाब दो तुम्हारा इमान धरन तो बिजनस है ना बोलो क्या उतारो कंगन ये मंगलशुत्र या फेर ये ना थम्हार थाए झाल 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 मुझे तुम्हारे जिस्म के जरूरत है तुम्हारे शरीर की भूग है मुझे मैंने कभी तुम्हारे जिस्म से नहीं तुम्हारी आत्मा से प्यार किया लेकिन तुमने तुमने मेरी कद्र नहीं की मेरा इंतजार नहीं किया मुझे किसी गुजरे में वक्त के तरह भुला कर किसी और का हाथ थाम लिए प्यार हम दोनों ने किया मगर तड़कना सिर्फ मेरे नसीद में आया मेरा तुम्हारा नाता तो उसी दिन तूट गया कि जिस दिन तुम्हारी शादी हूँ कि मैं उस दिन तुम्हारे घर अपनी मुहबत का इजहार करने नहीं गया था अपने डर्द अपनी तड़प का हिसाब मागने के लिए नहीं गया था बलके उस राथ पार्टी में हुँ इस गल्ती की माफी मागने के लिए गया था जो तुम्हारे जुदाई तुम्हारे सोग में चोट खाये मेरे दिल के हाथों हो गई लेकिन तुमने मेरे जज़बात को नहीं समझा मुझे कोई गिरा हुआ ये घटिया आदमी समझके दिकार दिया मैंने तुमारे साथ जो भी किया वो बदला लेने के लिए ने किया बल्के तुम्हें इस बात का ऐसास दिलाने के लिए किया कि तुम जो सोच रही हो ऐसा नहीं है मेरे मन में कोई खोट कोई पाप नहीं है महबबत का दर्द बड़ा जान लेवा होता है पूजा जी मैंने तो तुम्हें मौफ किया मगर दुबारा कभी इंसान का जनम मिले तो महबबत दर्द सोच समझ कर कीजिएगा कर दो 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 कर कर दो कर दो कर दो करहा कर दो किसी से गिला नहीं नशीब में नहीं था जो हमको मिला नहीं शिकवा नहीं किसी से किसी से गिला नहीं नशीब में नहीं था जो हमको मिला नहीं कर लिजे बंडीचे इसका उप्योग अपनी बेटी की शादी में कर लीजेगा तू मिल सकान हमको तसली तो मिल गई आई बहार शाख पे कली भी खिल गई अरमा था हम को जिसका वो गुल खिला नहीं अरमा था हम को जिसका वो गुली खिला नहीं नसीब में नहीं था जो हमको मिला नहीं नसीब में नहीं था जो हमको मिला नहीं आपको मिला नहीं अरे खिला शालाए लीजें शलाए बहर राग इमैंत्रह ईक्रोँें ए ध वों सर्थ यह दो में था शो बहु़ यादों की जिल मिलाती परचाईयों के दिन यादों की जिल मिलाती परचाईयों के दिन कटते नहीं है तनहा तनहाईयों के दिन है चाहतों का दिल कशिक अब सिल सिला नहीं नसीब में नहीं था जो हमको मिला नहीं शिकवा नहीं किसी से किसी से गिला नहीं नसीब में नहीं था जो हमको मिला नहीं और यह प्रिब योलोड जो़ा कि प्यूर फ्लावर्स यॉर्मैंन दीपक बाबू चेहर किडिये आए बहुत बहुत मुबारक हो मुटी चीचेउ मुझे मालूम था कि आप जादा दन जेल में रहने वाले नहीं है क्योंकि जिसकी धरम पत्नी इतनी खुबसूरत हो जवान हो उसके लिए क्या जेल क्या पुलिस क्या कानून क्या मतलब मेरा मतलब है कि आपकी धरम पत्नी पूजा देवी ने अपना सब कुछ अरपन सरपन करकर आखिर आपको जेल से रहा करवाई लिया हरामजादे अरे मेरी गर्दन क्यों पकड़ रहा हो पकड़नी है तो केपिर साब की पकड़ो जिनके बेडरूम के अंदर आज त तक आपकी धरम पत्नी पूजा देवी की तजवीर है और वह रोज उसकी पूजा करते हैं कि आरती उतारते हैं कि जाओ बालक जाओ कि रामा रामा कि रामा रामा बालक जाओ तू मेरी बात को सरसुनले गोर से दीवार उठा चाहे लगा पहरा तुफान इश्क का एक बार जो उठा मेरी जान फिर कभी न कहीं ठहरा चुरा लेंगे हम सब के सामने दिल तेरा चुरा लेंगे हम सब के सामने दिल तेरा चुरा लेंगे हम सब के सामने दिल तेरा तू मेरी बात को जरसुनले ओर से दीवार उठा चाहे लगा पहरा तू फान इश्क का एक बार जो उठा मेरी जान फिर कभी न कहीं ठहरा चुरा लेंगे हम सब के सामने दिल तेरा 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 आज़े, राज को आँच नहीं, तेरी सच्चाए आखिर अपना रंग देही आज़े नहीं बाबुजी, मैं अपनी सच्चाए के बूते रहा नहीं हुआ, मेरी रहाई कराने के लिए आपकी बहु ने किमर चुकाई है तेरी आँखों में आशु मेरी रहाई के हैं, या केपी से ना मिल पाने के दुख्ये, दुख्ये ही होगे, क्योंकि तू, क्रिश्ण प्रसाद से प्यार करती है, ने विपक, ऐसा कुछ भी नहीं है, यह सब चूट है, पहले मैं भी इस बात को चूट समझ रहा था, लेकिन जब उसके कमरे में मैंने तेरी तस्वीर देखी, तो मैं समझ गया, क्या आखिर इतनी आसानी से मैं कैसे जेल से चूटा, भरी पार्टी में उसका तेरा मूँ चुमना, मेरी गेर हादरी में माफी मांगने के बहाने, तुम से मिलने आना, मेरे विरोध करने पर मुझे जेल भीजवाना, ये तुझ से क्रिश्ण प्रसाद का प्यारनी तो और क्या है? मेरे जेल जाने के बाद, तु उससे रोज मिलती चुलती रही, और जब उसका दिल भर गया, तो मुझे रहा करवा के तेरी नदरों में देवता बन गया, नहीं दीपक, ऐसा कुछ नहीं है, मेरे विश्वास करो, अगर ऐसा कुछ नहीं है, तो फिर मेरे जेल जाने के तो फिर तुम्हारे कहने से वो कैसे मान क्या ऐसी कौन सी वजा थी यह तुमसे मिलकर उसने मुझ पर लगाएवाई लाख रुपए का गवन का इल्जाम वापस ले लिया कि इसलिए क्योंकि तुम्हें दूसरे से प्यार करते हो कि प्रसाद मेरा कुछ भी बगाड़ नहीं सकता था लेकिन तुमने तो कुछ बाकी ही नहीं रखा अगर तुम अपने पती से ज्यादा प्रेमी को ज्यादा अजीज बनती हो तो मैं तुम्हें अजाद करता हूं जाओ कृष्णा प्रसाद से शादी कर लो तीपाग तुम चाहते हैं कि तुम क्या कह रहां अच्छी तरह जानता हूं तुम कुछ नहीं जानते कि जिस बात को तुमने सर उठा कर कह दिया वह बात में कहार में ही नहीं सोच सकती तीपक मैं तुम्हारी पंद्वी हूं मिरा विश्वास करो तुम जैसा सोच लियो ऐसा कुछ भी नहीं है अब विश्वास करो अब तुम मुझे समझाने की कोशिश मत कर दीपक बजाज किसी दूसरे का करमायवा कंबल नहीं ओड़ता और तो वो है जो अपने पती के विश्वास को जिंदा रखने के लिए मर जाए पती की गैर हाजरी में किसी प्रेमी का कौल पूरा करने वाली और। पत्नी नहीं कुल्टा होती है। और कोई मर्द किसी कुल्टा के मांग में अपने नाम का संदूर बरतास नहीं कर सकता। दीपक तुम बच्ता होगे। इससे पहले कि मैं अपने आप ऐसे बाहर हो जाओं दूर हो जा मेरी नजरों से गया हुआ तीपाख और उस वक तक सीता सावित्री होती है जब तक उसका पती राम और सत्यवान होता है जिस दिन ये मर्यदा तूटती है न आणरत एक ऐसा उल्जावा सवाल बन जाती है जिससे कोई मर्स सुल जा नहीं सकता मुझा, मुझे तुहारी गुज्री भी ज़िए थे जिगए जी बारें पूछने का हक चाहता हूँ कि वो क्या वाज़ेती जो तुमने कृष्ना को भूला दिया कि मैंने इसलिए भूला दिया किर्के क्योंकि मेरी शारी भाक से हो गई थी लेकिन तुमने दीपक से शादी की क्यों प्यार तो तुम कृष्णा से करती थी हाँ लेकिन उस प्यार की वज़े से कई जिंदिग्या खराब हो रही थी मान समान समाज सबकी कसरवार हो गई थी मैं क्रिश्णा के इंतरजार में मैं इतना जली कि अगर पथर भी मेरी जगा होता वो भी राख बचाता लेकिन मैं राख नहीं हुई क्योंकि मुझे उम्मीद थी कि वो एक दिन आएगा पांच साल हो गए ना वो आया ना उसकी कोई फिर मेरे माबाप मेरे शादी को लेके परिशान हो गए एक दिन क्रिश्णा का खत आ गया जिसमें लिखा था मुझे बुला दो तब मेरे इंतजार करने का बहाना भी खतम हो गया फिर लड़की तो होती ही है त्याक का जहर पेने के लिए मुझे खुशी खुशी अपने माबाप के फैसले का जहर पीना पड़ा तो क्या तुम्हें क्रिश्णा का दूसरा खत नहीं मिला कौन सा दूसरा खत क्रिश्णा तो ने मुझे कितने खत लिखे यह मैं नहीं जानती लेकिन पांच साल में मुझे सिर्फ एक ही खत मिला वो भी मेरे डाड़ी ने मुझे दिया था अज़र नमस्ते मेरे नाम च्पन मास्टर मैं रफूगर हूं यहां क्या करने आयो अज़र जिनके सूरत अच्छी नहीं होती मैं उनको आइना नहीं दिखाया करता है मगर आज मैं खुद आपके सामने आइना बनके खड़ा हूं यह मेरी मजबूरी है तरकार ने लकणियां काटने और जलाने पे तो पाबंदी लगा दी अगर बहुएं आज भी जलाई जाते हैं और उसके जिम्हेदार हो त्याप जिसे दौलत मन बाप जपनी बेटी से ज्यादा अपने अभीमान की सोचते हैं यह क्या पक्वास कर रहे हूं तो बलके कृष्णा और आपकी बेटी के चूटे विरिष्टों की बात कर रहा हूं क्रिश्णा ने आपको दोफ़त्ति लिए गजी अए को एक अपनी बर्बादी गजी अपनी काम्याबी का रहा बर्बादी का खट अपनी बेटी को दिखा कर उसे शादी पे मजबूर तो कर दिया अगर काम्यावी का खट उसका क्या किया पाड़कर फेंग दिया जलाड़ा ला उसको आपकी इसी जलील हरकत और कूट मीटी ने दोनों की जिन्दगी को बर्बाद करके रख दी जिन्देल साब आज से तरीबों के साथ नहीं हुआ करते कभी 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 गाड़ी की नीचे अमीरों के बच्चे भी आ जाया करते हैं क्या हुआ मेरी बेटी को कुछ नहीं को सिर्व उसके शौर ने उसको घर से निकाल दिया है जुर्म आपने किया और गुनेगार वो साबित हो गई आपकी वज़े से तो तुम क्या कहना चाहते हो में बीक मंगे को अपनी बेटी सौंब देता कि रशना आज गरीब है ना उतिन गरीब था जिस दन आप में अपनी बेटी को दोली में विदा किया था एक आपकी नपरकने वाली निगाह ने पूजा को उसके पती और उसके प् हमारे यहां हराम जानवानों की कुर्बारी मंजूर भी तो नहीं है लानत है घरम दास मेरी बेटी कहा है कहा है मुझे पूछते हो तो महान अगर टेलेफोन निगम की डिरेक्ट्री उठाओ और के के पन्ने खोलो KP Group of Industries के 40-50 नंबर होंगे और कहीं न कहीं अपने आशिक कृष्ण प्रसाद के साथ एंगेजड होगी तुम्हारी बेटी पतमाश कहा है मेरी बेटी पूजा कहां शिपा रखा है तुमने उसे किष्णा आग और तेल का खेल बड़ा घटिया होता है मेरी बेटी की ग्रस्ती बरबाद मत कर कहीं दिल का मरेज तो नहीं है कि इसलिए पूछ रहा हूं कि अब जब मैं चिलाओंगा तो कहीं तेरा दम ना निकल जाए कि जला मत यह सवाल मुझे तुस्ते पूछना चाहिए था कि मेरी पूजा कहा है मगर मैंने तुमसे पूछा कि तुमने उसकी शादी किसी और से क्यों कर दी चाय की खेती करने वाले अमिर्जादे जितनी तुम्हारे साल भर की कमाई ये उतने रुप्यों के सर्फ और सबुन से मेरी हमेली के फर्ष होए जाते हैं नजर उठाके देख इसकी उचाई की तरफ जब तक तक तरी नजर इसके घुमाद तक पहुचेगी तेरे कांदे से तिरा सर नीचे ग अगर मेरी बेटी के भागने का सबब तू है तो तेरे लिए बहुत बुरी बात है अवा ले दे कि तख लिया कि अग कि अग्या कि अग्या हो गया कि मैंने तो तुम्हारी परवरिश फुलों में की थी तुम तुम कांटों में कैसे आगी बेटी कि सिंदेगी के फैसले नसीब करता है डैडी कि माबाप नहीं आपने फुलों में मेरी परवरिश की थी वो मेरा नसीब था आज मैं काटों पर आ गई हूं यह भी मेरा नसीब है चल बेटी चल मेरे साथ घर चल बेटी का घर माइका नहीं ससुराल होता है और ससुराल के दर्वाजे मेरे लिए बंद हो चुके हैं बेटी बंद होके तो क्या हुआ तेरा बात तो जिंदा है न मेरे साथ रहेगी तुग मेरे साथ शादी के बाद आपके घर में जो बेटी जाती है ठेरी वों बड़ी होती है बेटी आखिर मेरा यह सब तेरा ही तो है आपके सब कुछ से मेरी जिन्दीगी नहीं कटेगी जड़ी जिन्दीगी तब कटती है जो पास में अपना कुछ हो और मेरा अपना कुछ भी नहीं रहा जो मैंने चाहां वो मुझे मिला नहीं और जो आपने दिया वो रहा नहीं बेटी मेरी डूली बिदा करने के बाद आपका फर्स पुरा हो चुका अब आपको मेरे दुख सुख से कोई वास्ता नहीं रहा और फिर मैं आज के जमानी की पड़ी लिखी लड़की हूँ बाप के लिए छोटी हो सकती हूँ दुनिया के लिए नहीं दीपक मेरा पती है उसके फैसले का सम्मान जखने के लिए मैंने घर जोड़ दिया उसका गुसा थंड़ा होने के बाद मैं उसे फिर समझाओंगी वो फिर भी नमाना तो उसको तलाग मैं खुद दुखी मांगोंगी नहीं मुझे अपनी हाल पर छोड़ दीजिए लेकिन बेटी ये सब कुछ तुम मेरे साथ रहकर भी तो कर सकती हूँ दियाल साथ बच्चे जब तक माबाब की गोस्ते उतरते नहीं तो चलना सीखते नहीं इन्हें चलना चल के गिरना गिर के संबलना संबल के फिर चलना इसका मौकद दीजिए ये आपके ओलादे आपके सारे हक हैं इस पर लेकिन इसकी तरदीर का फैसला आप करें ये हक नहीं है आपको इसलिए मुझत रहे कि आप यहां से चले जाएए आओ रफू मास्टर आओ कहो कहीं तुम्हारी भी कोई चीज खो गई है क्या मेरी जो चीज खो गई उसे पाने की मुझे तमना भी नहीं है क्योंकि जिसकी नज़रों से मैं गिर चुका हूं से मैं नज़रों से गहां दिया है। तो कहो यहां आने की तकलीफ कैसे कि कोजा की जिंदगी नहीं तुमारी दोबारा दाफल अखलनाजी ने उसकी जिंदगी बर्बाद कर दिये ुसके पती ने açãoना आभियो माई के के रही और न सुसराल के रही अरे यार तुम मैं क्या करूँ अपने साथ भी उसने कुड़ा इसी निभाई नहीं है जो मुझे उसे हंदर दी हो या मेरी आखों में आसू आ जाए एक लड़की की हाकिकत में जिन्दगी होती कितनी है दस साल उस दस साल में से पांच साल उसने तुम्हारे इन दिजार में गज़ादी और उसने जो कुछ भी किया उसकी मर्जी नहीं थी उसकी मजबूरी थी पूजा का तुम से अलक होना ये पूजा के बाप की कूट नीटी थी उसने तुम्हारी कामियाबे का खत पूजा को नहीं दिया बलके भाड़ कर जला दिया और तुम्हारी नाकामी के उस खत का वासा दे कर उसे शादी पर मजबूर किया जिसमें तुमने पूजा को लिखा था कि पूजा मुझे भूल जो किस पे करे यकीं किस से करे गिला मेरे नसीब ने मेरा ये हाल कर दिया येपी मैं तुमारे आगे हाथ जोड़ता हूँ फुजा की जिन्दगी बर्वाद होने से बचा लो फुजा बेटी जिस आदमी ने मेरी जग हसाई कराई कुसी आदमी को मुझ पर हसने के लिए बुला कर लाए हो मास्टर ना पुजा बेटी ना तुम पर हसने वालों को अल्ला करे कियामत तक में उसकर आठ नसीब नहीं हो पेटी मैं मानता हूं कि आंधिया घरुन्दों की तिनकों को बिखेर दिया करती हैं अगर जो हमाएं तिनकों को इखटा करती हैं को आंधी नहीं कहते हैं मैंने आपसे जहारी की भीग नहीं मांगी थी मास्टर मुझे अब किसी की आगे अपना दुख्रा नहीं रोना है किसी की पत्मी बनने के बाद तुम मेरे कांधे पे सर रख के रो यह मुझे भी अच्छा नहीं लगएगा पूजा मैं आपर तुम्हारे आसु पोशने के लिए नहीं अपनी गलतियों का प्राइस्चित करने के लिए आया हूं दरसल मैं अपने दिल के किसी कोणे में महसूस करता हूं कि मेरा तुम्हे अपने घर बुलाना ठीक नहीं हुआ जबकि मेरा तुम्हें बुलाना गलत नहीं था हमारी ग्रहसी को गलत फैमी की आग लग चुकिए क्रिश्ण प्रसाद और यह आग बड़ी बेरहम होती है लगाने वाले को भी जला देती है और बुजाने वाले को भी मेरा दामन बचाने के लिए अपने हाथ में चला चले जा अब जलने के लिए बचा ही क्या है पूजा गम स्थे खाली नहीं जिस्म का को ना कोई हम रहें ना रहें हम पे मत रोना कोई पूजा हमारे साथ आपूजा झाले के बाते हैं के दो झाले कि लुक पूए जाए में तेता कोई हिए मेरे शक और यकीन को और मजबूत करने आए हो अब मुझे कोई गलत फेमी नहीं रही तेरे हाथों में इसका हाथ एक जिन्दा सबूत है डिपक मेरे बाबुजी समझते थे कि घर में लक्षमी आएगी तो सब कुछ अपने आप आजाएगा वगर सब कुछ उल्टा हो गया घर की मान मर्यादा सब कुछ उल्ट किया तुभारा कुछ भी नहीं गया डिपक दम तोड़ती हुई चिंगारी को ह ने ठेखॏंगे पाईव जाएगा जिस मुद्प की इभी भाग कर किसी और काहप थाम ले उसके पास आख से बचाने के लिए कुछ नहीं होता है तुम्हें गलत सयमी menjadi तीपका कि यासच नहीं है कि आि सच नहीं है तुोसे पाने के लिए अमीर बना क्या है नहीं है कि विन तो तेरी मुझबत के फसाने गलत कैसे हो सकते हैं हाँ गलत नहीं है यह सच है कि पूजा मेरी जिंदगी की पहली और आखरी खौईश थी मगर मेंसे पाना सका मेरे हालात गर्दिश में थे तू खुश नसीब था इसे अंचाहिप पा गया मैं कम नसीब था चाहकर भी पाना स हजारों हाथ आस्मान की तरफ उठते हैं मगर दुआय सबकी कबूर नहीं होती है तुम्हारे नसीब में से शादी लिखी थी और मेरे नसीब में इसका अधूरा प्यार और शादी पर भारी है ये अब भी तंवन से तेरी है कि ये मेरे घर में थी तू इसके दिल में था तक गया है तू इसकी तस्वीर को पूचते-पूचते जा इसकी पूचा कर इसे मर्द मिल गया तो मुझे बीवी मिल जाएगी कि मेरे घर में कुल्टाओं के लिए कोई जगा नहीं है काली मन तो मुझे हर यूग में सीता अगनी परिक्षा नहीं देगी मगर राम हर यूग मैं चाहेगा कि सीता के वजूद पर किसी रावन की परचाई ना पड़े किस परचाई की बात करे हो तुम जब सीता राम की हो जाती है तब उसके आगे लक्षमर नेका खीची जाती है जब मैं कृष्णा की थी तो तुम्हारी नहीं थी जब मैं तुम्हारी हो गई तक कृष्णा को भुला दिया मैंने है कि तुन्हें की हन लड़की प्यार करती है कि ने भी किया है मैंने की में अगर तुम दोन अपने जिगा सही हो तो मैं भी गलत नहीं हूं पुझे भी अपनी दोराई पर लाके खड़ा कर दिया कि समझ मैंने आता कि मेरे शुरुवात क्या थी और मेरा आंथ क्या है तेरी शुरुवात तेरा ये आशिक है और तेरा आंथ तू खुद है मेरे साथ बंधे रिष्टे की डोर तूट कई है अब तु मेरे पीछे भी चलेगी तब भी नहीं जोड़े जाके मेरे तरह देखें मैं कृष्ण प्रसाद कि कहने को तुम्हारा मालिक भगवान के घर में खड़ा होने के बावजूद तुम्हारे सामने घुटने देखता हूं कि जो मैं तुमसे मांगने जा रहा हूं हूं मैं भगवान से भी मुझे सकता था मगरält मुझे मालूम की यह मुझे नहीं देगा है क्योंकि इसने आज तक मुझे कुछ नहीं दिया जिव थील कैस tang क्यर देखा डिवां मैं पागल हो सकता हूं क्यूक्. मैंने प्यार किया मेरे प्राइस्चीत की ना सही, पूजा के सन्वान की तो लाज रखो, मैं, मैं तुम्हे इस तरह इसे छोड़ कर जाने नहीं दूगा दीपर, चल हट, दिपाक, मैं इसना कमजोर नहीं, यह तुझे रोखना सको, तो रोख ले, राते तू गुजारे और पती का नाम मैं दू और तुम उससे कहता है, कि मैं इसके दिल में रहता हूँ, कहा है वो इसका दिल, जिसमें में रहता हूँ हरे यह पक्की हिंदुस आने है यार, हाँ, मैं इसके लिए कुछ भी कर सकता हूँ, कुछ भी का मतलब समझता है, कुछ भी, इसे देखता है, यह एक आकसी देखती हूँ, बहुत जालिम है, अच्छा बुरा कुछ भी नहीं देखती, मैं इससे रही जादा जालिम हूँ, पागल अगर यह मुझसे प्यार करती तो चुप-चुप की थोड़ी मिलती एक रात में तुझे और तेरे घरवालों को लात मारकर के भी गुपफ इंड़स्टीस की मालकिन बंजाती क्या कर लेता तू मगर यह सा नहीं करेगी मालों क्यों यह इंडिया है इंडिया यहाँ प प्रवाट उच नीच पीडी सीडी खांदान पांदान संसकार कार बैंक बैलन्स बंट शंड बाबाजी का घंट सब देखा जाता है इस साला मगर क्या फाइदा इसके बाप ने मेरी इसके साथ शादी नहीं होने दी चुक्य मैं नौकर था ँि अगया कि मैं अपने बराबरेवालें से शादी करवावंगा गया मेरे नौकर से शादी करती फुट्ठे आज पैसे और शौरत के मामले में मैं इसके बाप का भी बाप हूं क्या कर लिया मेरे यह सुर्खी जो इसके मांग में सिंदूर बनाकर सजाना चाहता था आज भी मेरे माते देखता हूं तू नहीं देख सकता तू विश्वास कर विश्वास पर दुनिया कायम है विश्वास यह ऐसी चीज इस दुनिया में जो पत्थर के मुर्ति को भगवान मना देता है बोल तू विश्वास करता है कि नहीं क्रिश्णा है क्रिश्णा तू करता है कि नहीं करता है कि यह तुमने क्या गया हुआ हुआ है दुनिया सच्चाई का सभूर मांगती है और सच्चाई साभीत करने के लिए और कोई रास्ता नहीं तुम्हें तीपक मैंने पूजा को घर बुलाया था मगर वो मेरी हवस नहीं थी मेरा अहंकार था तुम मुझे बुरा कह सकते हो मगर गिरा हुआ नहीं क्रिश्ना नाम है मेरा काला मगर तुम तो दिपक हो अपनी रोश्नी में पूजा की पवित्रता को देख सकते हो तुम्हें नाम है अपनी हद से ना गुजरे कोई इश्क में जिसे जो मिलता है नतीब से मिलता है किष्णा शिकवा नहीं किसी से किसी से गिला नहीं किष्णा